इस वक्त समानी सेक्टर के अलाखा चाही में यहां पर क्या जी किस चीज़ का यहां पर आपको कैमरी की वसात्त से मुलाजा करवा रहे हैं यह पूरा छट जो है इसका उड़ गया और सामान कुछ तो अभी तक नीचे पड़ा और यहां पर आग भी लग गई जिससे यह सामा का यह इसकी अंदर की कैफियत है समान आपका नीचे ही पड़ाई जी पादस्तू समान सब्सक्राइब समान जैदा तो जल गया बाकी समय समय को समय कहना भी जयती होगी यह इस वक्त इस तरफ भी आप कैमरे को एक जलत दिखवाई चट भी तो यह एक मुकमल खंडर और इन का जो समान है वो सक्रैब की कैफियत में थोड़ा बाहर चलते हैं जी कैमरे में को मैं कहूंगा कि उधर आप नीचे का मनजर भी बिखाए सारा यह पूरे इसकी कैफियत है इस तरह भी एक नजर जी इस तरह यह समान मुकमल यह भी अंदर भी पशीन जी यह भी नुक्सान ह होई है तो अब मैं इन से क्या अलियास नम बताएजी आपने राजा मुहमंद अलियास यह गुड़ा चिबा चाही का एक गउँ है तो यह बार्डर से तो खासा दूर नहीं है बिलकुल फ्रंट वे हैं लेकिन यह टोटली सिवल अबादी है तो एक जलक कहूंगा कि यह साम यह नहीं आरा कि यहां पर कैसे आया चुब कर सामने इस सेंटर में कोई ऐसा मोर्चा पक्तान आर्मी का को ऐसी लोकेशन नहीं है जिस पर यह फायर हो सकता था ताहम जो भी है अगर यह जो सुफएदे हैं यह हमारे आखरी मोर्चे हैं और इसके बैग पर वह सामने जो है इंडियन आर्मी है इस पर भी हम कैमरे का एक रूख करेंगे यह जो आखर में नज़र आ रहे हैं जी अलहाँ सब्सक्राइब इस आवादी के नीचे आपर वाले तमाम जो राइब में वो इंडियन आर्मी के पास हैं तो यह गुड़ा चिपा है चाही का तो आपका लगब कि दोनों कमरे तबाव हो गए कितने नुक्सान हुआ मजमूई तो पे आपको 25 तीस 15 10 लाग कितने का नुक्सान आप कमस कम महसूस करते हैं कमस कम 20 लाग बीस लाग से लट बग और इसको अगर इसको दोबारा विल्ड अप किया जाएगा तो इसको स्क्राप उठाने में भी क जामिया ने आपके लिए को काम किया या कल से अब तक कोई तावन कोई तावन कोई आया किसी ने पूछा इस वक्त मीडिया का अदमी मेरे इलावा कोई मीडिया का अदमी कल से अब तक को आया जी कोई मीडिया का अदमी यहां नहीं आ रहा मेरा तालोक इसी गाउसे है मैं म कशमीर का मीडिया हमारी उस बात को वर्लेवल पे सामने लाने के लिए शाद त्यार नहीं है या उनकी कुछ मसलेशत हैं या मिसालेशत हैं ये हम नहीं कह सकतें लेकिन ये अ pagania पहलू है कि इसके जो मस्बत पहलू है वो भी हुजा कर नहीं हो पा रहे हैं और हम लोग किस के वियत में किश्मीरी एलोशी पे किस किन आलाद का शुकार हैं आ हकूंतों के क्या मुफादात हैं जो स्यासत दाने वो क्रोड़ों के खरजात करते हैं अलेक्शन में तो यहां पे उनका क्या किरदार है मुफाद पर पहुंचे तो आप पानी डाल के आग को बुझाया और उसको बात किया कहते हैं यहां वो पिया ने कोई पया है अबित पंछा जीको यह तो यह कह रहे हैं कि हमारे पस कोई आद्मी किसी आद्मी ने जब एल एक्शन ह Sally को लिए अधरो आई करते हैं अधर्सिंगे अ on her भी आपके पास माकूल तालीम में बाशाओर हैं आप यह बताएं कि आपका मीडिया जो है जिसे आप मीडिया कहते हैं जी टीवी चैनल है और अख़बारात हैं उनका क्या रोल है इस वाक्य के इलावा भी कही है कल शाम तक तो मैं यहां रहा हूं लेकन कोई भी अभी तक आय अगे तो यहं कहेंगे इस वक्त मीडिया का कोई फंते कर आर предлож finish झार यह नहीं तो क्या आप मीडिया से मायूस हैं मीडिया कर वे उLes he whole और वालों को भी अपनी जान प्यारि यह जब कल सारा दिन न्हीं है वो नहीं है वो उनकी ठीक है लेकन यह के मेडिया वाले आजाते आप अभी आप सबसे पहले आप ही है तो आप से यह आखरी पेगाम में नौजवान है तो आजादी कश्मीर के लिए तो इसको बेस केम कहते हैं या अपने नाम सुना है पड़ा या समझते हैं इस बात को जो हैं यह पूरे एक मग्रुजा कश्मीर जो इंडिया के कबजे में है या बाकी तो उसके लिए बेस केम पे उसको आजाद कराएगा तो इसकी रियास्ती धाचा जो अब तक है आपकी जौनी आपकी अमर तालिम यह क्या नजरा आता है कि यह आजाद करवाएंगे या कोई इ इन्शाला पूरी करवाएंगे यám या उसके लेकिन हो आजरा करया करवाएंगे लेकर आ रही जो बड़े लोग गरारों से निकलने आप लोगा जया जा है कहां जाएं लोगों के पास वसाइल नहीं है जगा नहीं है तो हकोमत आप यह देख रहें कि हमारे पास आजाद किश्मीर में जंगल है पहाडें तो अगर हमें वहाँ पना रियासत के लोगों को लोगों को दी जाए जाए और वक्ती तोर पे रखबा दिया जाए मुर्चे के बी जाए Mariに टेनी वे सकती है कि हुँए फोज तो हमारा यही साथ दे सकती एक हमारा जो रात वो इंडियन लोग हुआ इदर को आए हमारी सीवल अबादी पे वो उनको रोक सकती है लेकन जो मौर्चूं का काम है या बाफी काम है वो हकूमत के जिमेंगे के वो हम लोगों की अफाज़त के लिए कुछ ना कुछ तो करे माशाला जी क्या नाम बताया था आपने शमसुर रहमान वाल अंसर महमूद ये मस्टर है किया हुआ इनुने तो इनके जो आपने तासुरात सुने देखे ये अमरजेंसी में आया हुँ मैंने कोई इसको मैनेज नहीं किया नहीं यह इसलिए त्यार थे कि कोई मीडिया का अदमी आ रहा है तो बारहल मैं फ्री लास जर्नलिस्ट हूं तो अल्यास साब से भी आखर में पुछते हैं आपका बेटा क्या नाम है मुहमंद शिराज आपका अतारफ यहां पर आप गुड़ा चिपंगे रहने वाले क्या तो आप क्या तालीम क्या आपकी ताली चीज इनके इस्तामाल की इनके काम की बची नहीं तो क्या बचेगा ये तो अल्ला ही बेहतर जानता है किश्मीरी तो बादस्तूर सीना तान के यहां पर बौर्डर पे भी माजू कुर्बानी के लिए भी त्यार है लेकिन चोटे चोटे बच्चे सामने देखें अगर कोई नुकसान हो जाए तो कोई हमें चोटे चोटे बच्चों की जाने भी शारा कर रहे हैं तो यह बच्चियां बच्चे कहां जाएंगे तो इन दिनों तालीमी इदारों का क्या हाल है यहां पर काली बच्चे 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 काली के साथ और खुसुसां जो बाड़ों के रहते हैं उनके साथ ये सलूक जारी है जारी है और बहुत घलत हो रहा है तो आपके सामने साथ ये क्या इसका सर्फ इंडिया तो कर रहा है नो दुश्मन है बिल्फार्ट तो बाकि जो हमारे दोस्त हैं जो हमारे जिम्हदार हैं उन् स्विल इंद्जामियां के हैं रियासत की हकूमत के तो आग लगी हुई है तो यह इस तरफ इस तरफ लाएं जी कैमरा में वह पंखा नीचे वह पंखा है यह सामान है इस तरह यह जला हुआ है कोई ऐसी चीज बची नहीं नहीं उन्हें उठाई नहीं उठाने वह इस तरह से बसते रहें वह पेटियां हैं तो यह च्छत का बड़ा बुरा हशर हुआ है यह दो कमरे यह दोनों कमरे बाइक वक्त नुक्सवान हुए हैं तो कैमरा में को मैं पीछे कहूंगा कि वह चले जाए ताकि हम इसको बड़े हसास हस हुए है इस सामान की इसमें बहुत से अधा खींति सामान है इनका काफ़ा थाविज़ात वह त्माम जबाद आख आज वह आज इसके वाक्या में जो और मेरी बाकी रिबडरेंग इस तनी टफ थी कि मैं यह यहां तक नहीं पहुंच चका, तो मैं सुबह सुबह आ जाना चाह रहा था, आज बाइस मूमर दो हजार सोला को इस वक्त हम यहां माजूद हैं, तो चौबीस केंटे से लगबग चौबीस बेंटे होने वाले हैं, तो यहां पे हकोमत, इंतजामिया तो कहीं नाम की कोछीज नहीं है, यहां पे मीडिया के अफराद भी तश्रीव नहीं लाएं, और ओवराल भी इस समानी सेक्टर में, चौदरी फादर रहमान, मैं कमजोर सा एक नादा, आपके सामने मीडि का फर्द क्यालाता हूँ, मेरे इलावा को इतनी जानदार रॉपोर्टिंग नहीं करता, तो मेरी रॉपोर्टिंग भी बड़ी मुश्कल से कहीं मैं नेट पर यभी या वेब साइट पर इस्तमाल करने की कोशिश करेंगे, और ओवराल अगर यह को मीडिया का चैनल दिखा को क्या पैगाम देंगे, क्या करेंगी वो, क्या करें, और यह मायूसी हखबा जानब है, चूँकि सतर साल में ना को प्लानिंग सामने आई है, और ना ही लोची के रहने वालों के लिए कोई रिलीफ हा रही है, हम हमारे लोग जब यहां से हिजरत करने, रास्ते में जाते ह आह उसके बार जंगल हमारे जो हैं वो दून दूसके बाद जंगल की जरूरत है लेकिं जब जंगी हलाट हूं तो वह और अमारी इंसान की जरूरत है को अगर मोर्चों पर ढौने जाएं यह वहाँ पर पहले तहसीलदार समानी सियत कलीम अबास से रबता किया कि लोसी के बारे में मैं जनाब का मौकफ जानना चाहता हूँ तो उन्होंने मुझे मौकफ देने से साफ इंकार कर दिया अभी कली के रोज एक दिन पहले बीस को हमारे वजीर माल सरदार फारुक सिकंदर आएं तो उन के वाले से उन्होंने का कि इनकी करप्शन कंट्रॉल करना को हमारे लिए आसान नहीं है मायूसी का इजार किया तो ऐसे आलात में मस्तक्बिल क्या होगा इस पे बात करते चलेंगे अभी हम L.O.C. के अगले वाकिया जो पेश आए एक इस नॉमबर दोजार सोला को रहा है यह भी इस पर गुला लगा है इसके अंदर भी एक और बता रहे हैं देखे हम आए वे हम इसके पीछे लगे हैं अभी और भी हम इसी यहीं की रिपोर्टिंग और करते हैं तो आप कैमरा मेंन को कौँगा कि वाभी बात